बीआरडी मेडिकल कॉलेज में रेसिडेंट डॉक्टर की रहस्यमय मौत से पर्दा अब तक नहीं उठ सका है। खबर है कि हॉस्टल की छात्राओं ने कमरे में ही डॉ. आरती का इलाज किया, उसे ड्रिप भी चढ़ाई गई, कुछ दवाएं इंजेक्शन के जरिए दी गई। हालांकि पुलिस को जांच में क्राइम सीन पर इलाज करने का कोई सबूत नहीं मिला। डॉ. आरती की रहस्यमय मौत का मामला हॉस्टल में साथियों ने ही पहले किया था इलाज। पुलिस के पहुंचने से पहले कमरे से हटा दिए थे इलाज के सबूत। बीआरडी मेडिकल कॉलेज के गायनी विभाग की सीनियर रेसिडेंट डॉ. आरती झा इंदिरा हॉस्टल के कमरा नंबर 35 में रहती थी। वह शुक्रवार की देर रात अपने कमरे में अचेत मिली थी। पास के कमरे में रहने वाली सीनियर रेसिडेंट जब उससे मिलने पहुंची तब घटना की जानकारी हुई। बताया जाता है कि इंदिरा हॉस्टल में रहने वाली जूनियर डॉक्टरों ने कमरे में ही डॉ. आरती का इलाज शुरू कर दिया, उसे ड्रिप लगाई गई। जूनियर डॉक्टरों को कमरे में मरीजों को बेहोश करने वाली एक दवा मिली, जिसके बाद जूनियर डॉक्टरों का माथा ठनका। आनन फानन में एनेस्थीसिया के रेसिडेंट को बुलाया गया, एक एंटीडोज भी लगाया गया। फिर भी जब डॉ. आरती को होश नहीं आया तो मेडिसिन वार्ड ले उन्हें जाया गया। पुलिस को नहीं मिले इलाज के सबूत। खबर है कि डॉ. आरती की मौत के बाद इलाज करने वाले जूनियर डॉक्टर सकते में आ गए। आनन फानन में कमरे से इलाज के सबूतों को हटाने का फैसला किया गया। गायनी विभाग के रेसिडेंटों ने कमरे से इलाज के सभी उपकरण व दवाएं हटा दी। यहां तक कि जूनियर डॉक्टरों ने मरीज को बेहोश करने वाली दवा को भी हटा दिया। पुलिस को छात्रा के कमरे में सिर्फ एक सीरिंज ही मिली। कमरे में रेसिडेंट के इलाज करने की जानकारी मुझे नहीं है। पुलिस मामले की जांच कर रही है, इस पर ज्यादा कुछ कहना उचित नहीं है। डॉ. राकेश सक्सेना, प्रवक्ता। बीआरडी मेडिकल कॉलेज हॉस्टल के बाहर पसरा है सन्नाटा। बीआरडी में सीनियर रेसिडेंट की मौत के बाद से जूनियर डॉक्टर सकते में आ गए हैं। इंदिरा हॉस्टल में मातम सा माहौल है। रविवार को हॉस्टल में सन्नाटा पसरा रहा। ज्यादातर जूनियर डॉक्टर हॉस्टल के कमरों में ही रही, सिर्फ वही रेसिडेंट बाहर निकले जिनकी वार्ड में ड्यूटी थी। रेसिडेंट का मनोबल बढ़ाने के लिए गायनी विभाग के शिक्षक हॉस्टल में समय समय पर राउंड लगा रहे हैं। आज दी जा सकती है श्रद्धांजलि। डॉ. आरती की मौत के सदमे से बीआरडी के छात्र उबर नहीं सके हैं। रविवार को छात्र व जूनियर डॉक्टर सकते में रहे। रविवार को छात्रों ने श्रद्धांजलि सभा भी नहीं की। खबर है कि सोमवार को जूनियर डॉक्टर श्रद्धांजलि सभा कर सकते हैं। इस पर फैसला सोमवार को बैठक कर जूनियर डॉक्टर ले सकते हैं। उधर इस घटना के बाद डॉ. आरती के पैतृक आवास पर जाने के लिए भी जूनियर डॉक्टर उहापोह में रहे। इसको लेकर रविवार को कोई फैसला नहीं हो सका।
हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें। आपका हमारी ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।